पूर्ण फिलों हम बात करेंगे Adventure Gold के AGLD कोई की प्राइस मुमाइन के बारे में Entry Levels, Updated Levels और आने वाले दिनों में आपके लिए टागेट करेंगे Currently, as a.55 पर ट्रेड कर रहा है एक अच्छे डाउन टेनिक अच्छी डिप के अंदर वह अपिस्टा में स्कॉयन की प्राइस देखने को मिली है जो हमारे पास एक बहुत अच्छी पोस्टी स्कॉयन के अंदर निकल का रहे है जो भी स्कॉयन में Entry देख रहे हैं उनके लिए बात करेंगे कौन सा आपके लिए Best Entry Points रहेंगे और आने वाले दिनों में आपके लिए टार्गेट्स करेंगे As a Trader, Long Term और Short Term के Perspective से आपके इरियास पर नजरे बना रख सकते हैं और आने वाले दिनों में आपके लिए टार्गेट्स करेंगे अबराल सारी जी जो के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में उससे पहले जो नए इन्वेस्टर टेडर मार्केट में आए हैं जिनको जादा नोले एक्स्प्रेंस नहीं है उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको प्रोपर गाइडेंस प्रोपर स्टडी शेर की जा सके गेचेच एकसेस रहेगा तो जो भी अपनी क्रिप्टो जरनी प्रोफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं क्रिप्टो ल果वशसस से बचना चाहते वो इन्सेंट पर डीम करके जोइन कर सकते हैं इनसटा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्सिन में है 0.55 पर अभी कोई ट्रेट कर रहा है डिली का चार्ट उपन करें तो यहाँ पर रिसेंटली स्कॉइन में हमने प्रीवेस लिक अच्छा खासे ब्रेक आउट देखें जहाँ पर स्कॉइन ने 0.45 वाले लेवल से अक्टूबर एंड में एक अच्छा मूव लिया जो कि अल्मोस्त 0.90 से उपर वाले लेवल तक था फिर हम में ड्रोप देखने को मेला 5.3 तक प्राइस चली गई और वहां से वापिस हमने रिसेंटली 19 सेप्टेंबर 28-29 सेप्टेंबर को स्कॉइन में ब्रेक आउट देखा स्कॉइन ने 8-4 वाला लेवल ट्राइ किया था दोनों टाइम हमने अच्छे कासे लेवल पर स्कॉइन में एंट्री ली थी वो प्रोफिट जनरेट किया और वापिस अगर आप देखें तो उसी लेवल पर इसकी प्राइस हमें देखने को मिल रही है हमने यहां बाई किया यहां बाई किया प्रोफिट वो किया और अभी अगर देखें तो वापिस जो हमारा लेवल है इस लेवल पर हमने पहले बाई किया हुआ है उसी लेवल पर स्कॉइन के प्राइस देखने को मिल रही है अल्रेडी हमने इस कोईन में पहले वी इंट्री ली है अभी बीजिस से एक अच्छे ब्रेक आउट के चांसे से एक अच्छे का से मुमेंट के चांसे से जहां से कोई 0.75 से लेके 8-0 तक इजी ली मूग कर जाएगा 20-30-35 परसन तक का इजी प्रोफिट आपको देखकर चला जाएगा यहां पर 0.48 वाल एक बहुत अच्छा सपोर्ट एरिया है जिसको इस कोईन ने यहां सेप्टमबर मंत के अंदर मेंटेन किया उसके बाद अभी भी मेंटेन किये हुए है उस लेवल तक ना तो हमें प्राइस देखने को मिली है और उस लेवल तक जाने के कोई चांसे भी नहीं है उससे पहले ही यह कोईन मूग कर जाएगा उपर के अब 0.58 वाला एक नोर्मल रिजेक्शन एरिया है जहां यह ट्राइग करेगा उसको ब्रिक कर देगा सेकेंड 0.70 के एराउंड में अच्छा का स्ट्रोंग रेजिसरेंस एरिया है वहां से हमें थोड़ इसे प्रोब्लम फिस करने को मिल सकती है वीकली का चार्ट देखें व 0.66 वाला इस को एन के लिए वीकली में सपोर्ट एरिया था जो की एक लेबल था जहां से हमें रिजेक्शन देखने को मिले वह व영ख्ने से रिया था उसको इस कोईन ने ब्रेक किया था लेकिन सपोर्ट नहीं बना पाई यान यह कि वीकली क्लोज ही उस लेवल पर अच्छ support area जिसको इस coin ने पिछले 3-4 महिने से 2-3 महिने से maintain किया हुआ है जब इस coin ने 1.4 वाला breakout लिया था उस time पर maintain किया वहाँ से drop देखने को मिला फिर breakout 2-3 बार हमने इस coin में अच्छे खासे breakout देखे यानि कि हम July मन्त से लेके अक्टूबर मन्त आ गया है पिसले 3-4 महिने से हम इस coin से रिलेटेट रेगुलर आपको entry शेर कर रहे हैं और प्रॉपर लेवल पर exit भी करवारा profit भी बुक कर रहे हैं अच्छा कासा coin है यहाँ पर अगर बात करें NFT-based coin ने इसकी एक loot chain करके dedicated layer to blockchain इनों ने start की थी जून मन्त के अंदर हो इसी वाज़े से हमने इस coin में 1.4 वाला breakout भी देखा था 20 of July को यह breakout हुआ था यानि कि यह 1.4 वाला level और as it is हमने 1.4 वाले level पर exit किया था 1.404 तक price गई थी हमने ट्रेडिंग प्रस्पेक्टिव से 1.15 वाला लेवल टागेट बताया था price drop होई हमने इस coin को 5853 पर buy किया और फिर हमने अच्छा कासा profit यह वाला profit generate किया और उसके बाद यहाँ वापश generate किया हमने आपको 8-10 डेस पहले भी इस coin में अल्रेड़ एंटी शेयर की हुई है जिसमें 5-8 और 5-4 वाला लेवल आल्रेड़ी हमने बता चुके हैं यानिकि आपको दो लेवल पर एंट्री लेनी थी फर्स लेवल कौन सा था 5-8 और सेकेंड लेवल था 5-4 और 5-4 ते निचे अभी price चली गई थी दो दिन पहले तो आपकी एक average buying 5-6 की हो गई होगी अभी भी जिनों ने buy नहीं किया अगर आप वीडियो लेट वोच करते हैं 5-6-5-7 तक भी price रहती तो भी एक अच्छा लेवल रहेगा तो वहाँ पर आपको 70% पार्ट से इंट्री लेनी हैं इसके अलावा अगर थोड़ी बहुत fluctuation होती है price में थोड़ा वो ट्रोप देखने को मिलता है market की condition अभी पूरी तरह से सही नहीं हुई लेकिन फिर भी ओवराल यहां से सिनारियो जो है वापेज BTC के मूव करने के हैं और अर्स भी मूव कर रहे हैं तो साथ यो साथ में यह coin भी मूव करेगा और हमें easy profit देखर चला जाएगा तो फिर भी हम 5-1 वाले लेबल पर बाकी 30% पार्ट से buy limit ल इस्पेक्टिव से उनके लिए first और immediate target रहेगा 0.68 वाला लेवल जहां पर आपको अपना 60% पार्ट से लाउट करना है जो token यहां buy करेंगे आप उसके 60% token 0.68 पर आपको sell करना है second target रहेगा 0.74 वाला लेवल जहां पर आपको बाकी 40% पार्ट से लाउट करना है इस टाइज से 60-40 के दुस्वर आपको 0.68 और 0.74 पर sell करना है जो short term वाले हैं जो monthly basis पर hold करके और 40-50% का profit टागेट रखते हैं उनके लिए हम 0.78 वाले टागेट recommend करेंगे वहां पर आपको 100 percent पार्ट से लाउट करना है इतने टाइम वीट कर सकते हैं तभी आपको 7-8 वाले लेवल का target लगाना क्योंकि minimum यहां से हम एक अच्छा breakout एक अच्छा लेवल 8-0 तक का लेवल जो है वो October end तक यहां पर देख सकते हैं तो उतने टाइम वेट कर सकते हैं तभी आपको उस ले 8-0 तो वह अपनी recovery area पर जो भी आपकी buying price उस पर sell limit लगा कर रहे और पहले अपने amount को recover करें इसके अलाबा जो नए investor trader market में आये हैं जनको knowledge experience नहीं हैं वह हमारी premium membership में ज़रू enroll करें वहां पर आपको proper guidance proper study share की जाएगी चेट access रहेगा crypto queries दोल की जाएगी signal share की जाएगी और भी बहुत सारे benefits हैं तो जो भी अपनी crypto journey profitable start करना चाहते हैं crypto losses से बचना चाहते हैं वह इंस्टा पर DM करके join कर सकते हैं इंस्टा के link वीडियो के description में हैं वाकिया आपर buy or sell खुद के risk खुद के research के हिसाब से करें आपर हम कोई finance advice नहीं दे रहे वीडियो से पर पस्ते हैं ताकि आपको overall coins related knowledge हो सकें वीडियो अच्छा लगा है like सरू करें चैनल को subscribe कर लें thank you